दोस्तो आज कल के modern जमाने में कौन social media platform यूज नहीं करता और इनकी कितनी value है आज के time पर अगर कवी दोस्तो आपने सोचा है कि ये social media platforms बंद हो जाएं तो क्या होगा वैल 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 ये social media platforms पुराइं टाइम में भी नहीं थे तब भी लोग entertain हुआ करते थे information share करते थे लेकिन आज वो कौन से कारण हैं जिस वेए से सारे social media platforms बंद होने की कागार पर हैं और वो कौन से social media platforms हैं जो बंद होने वाले हैं यही सारी बाते मैं इस वीडियो में discuss करने वाला हूँ इस वीडियो के end तक बने रहे हैं मैं हूँ आपका host सूरज कोली सबसे पहले जानते हैं बारत में किसके कितने यूजर्स हैं बारत में यूट्यूब के 44.8 करोड वाटसप के 53 करोड फेजबुक के 41 करोड इस्टाग्राम के 21 करोड वही ट्वीटर के 1.75 करोड एंड कू एप के 65 लाइक यूजर्स हैं दोस्तों बता दें फरवरी दियर 21 मे इलेक्ट्रोनिक्स और सूचना प्राध्यूक की मंतराले ने नए IT नियमों का पालन करने के लिए सोचल मीडिया प्लेटफार्म को 3 महने का समय दिया था जो आज खत्म हो रहा हैं अब जानते हैं वो कौन से नियम थे जो सारे सोचल मीडिया प्लेटफार्म को फॉलो करने 29. 5. इलेक्ट्रोनिक्स और सुटना प्रोजोकी की मंत्रा ले द्वारा गोसित नए नियम के अनुसार, सोउसल मीडिय प्लेटफॉर्म् को भारत से अनुपालन अधिकारीों को निप्तु करना होगा, यह अधिकारी शिकायतों को देखेंगे, सामिक्री की निगरानी करेंगे और अपती जनक सामिक्री होने पर उसे हटाएंगे और साथी साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सिकायत निवाल तंतर रखना होगा जो की 24 घंटे में सिकायत का पंजीकरल कर सकें और उसके साथी साथ 15 दिन में इसका निक्टारा कर सकें ऐसे नियम सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ही नहीं बलकि OTT प्लेटफॉर्म पर भी लागू होने वाले हैं आप जानते हैं दोस्तों की वो कौन सा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जिन्हों ने अभी तक दिसानिर्दिसों का पालन नहीं किया है Facebook, WhatsApp, Instagram and Twitter ने अभी तक नए नियमों का पालन नहीं किया है Twitter का भारतिय संस्क्रल कू एक मात्र सोसल मीडिया एप है जिसने 25 मही की समय सीमा से पहले नए दिसानर्दसों का अनुपालन किया है तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या ये सभी सोसल मीडिया प्रेटफॉर्म कल यानि 27 मही से बंद हो जाएंगे या नहीं आपने कभी सोचा है कि ये कंडिशन क्यों आई है इन सभी सोसल मीडिया प्रेटफॉर्म का बैंड होने का करण हम खुद भी हैं क्योंकि कोई भी fake news या fake information आती है तो उसको बिना जाने बिना सोचे समझे हम एक दूसरे को शेयर करते हैं और इसका नुक्सांग हम सवी को उठाना पड़ता है। इसलिए भारत ने एक कदम उठाया इन social media platform को लेकर ताकि इन सवी गत्विदियो पर restriction लगाया जा सके और इन सवी चीजों को खत्म किया जा सके। लेकिन लेकिन एक updated news में फेस्बुक की तरफ से एक बयान आया है कि वो सरकार की नई guideline का पूरा तरह पालन करेंगे नई guideline पर उसकी सरकार के साथ बाची चल रही है जबकि ट्विटर ने नई guideline को लागू करने के लिए 6 महीने का समय मांगा है। और यहाँ पर WhatsApp ने केंद्र पर मुकदमा दायर किया कहा कि नए media नेमों का मतलब आगे जाके privacy का end होगा। तो यहाँ पर conclusion लिकल के आता है कि काफी हम तक यह सारे social media platform बंद नहीं होगे। क्योंकि जिस तरह की updates आ रही है उससे साफ नदर आ रहा है कि in the future यह सारे social media platform भारत के दिसार निर्दे सुकों का पालन करने के लिए तयार हो जैंगे। लेकिन उसमें कुछ वक्त लगेगा क्योंकि तीन मेहने का वक्त काफी नहीं था सारे दिसार निर्दे सुकों को लागू करने के लिए। लेकिन WhatsApp का कुछ कहें सकते क्योंकि WhatsApp ने अभी कोई कदम नहीं उठाया है भारत के दिसार निर्दे सुकों को लेकर। दोस्तों फिकर करने की कोई जरूत नहीं है आपके पसंदीदा सोसल मीडिया प्रेटफॉर्म कहीं नहीं जा रहेंगे और इस ख़वर को तेजी से लोगों तक पहुचा दीजिए। दोस्तों आपकी क्या रहा है इन सारे दिसार निर्दे सुकों को लेकर मुझे कमेंट सेक्स में जरूर बताएं और ये भी बताएं कि अगर ये सारे सुसल मीडिया प्रेटफॉर्म अगर बंद हो गए तो आपको कैसा फिल होगा। बाकी दोस्तों इस वीडियो के तुरू कुछ भी इंफोर्मेशन मिली हो तो इस वीडियो को लाइक करना ना बूलें और जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो दोस्तों वो लाल बाला बटन तेजी से प्रेस कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्य हमेशा आते रहते हैं बाकी दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो के साथ तब तक के लिए यारो बाई बाई